असलाम अलेकों मैं हूँ अभील और आप देखें शो मलीशन पाम ओइल जाइकों का दस्तोखान और ये शो आफ तक पहुचाने के लिए हमारे साथ तावन किया है मलीशन पाम ओइल कॉंसल लें मलीशन पाम ओइल हमारे कुकिंग ओइल और बनासपती का बुनियादी जोज है इसके साथ साथ ये कनफेक्शनरी, स्नाक्स फूर्ड, फास्फूर्ड और इसके साथ साथ बेकिंग, आइसक्रीम और दीगर सनतों में बड़े पैमाने पर मलीशन पाम हॉयल ही ही समाल किया जाता है जो कि हम ओन और आफ आपको अपने शोग पर बहुत सारी इंफरमिशन दे रहे होते हैं मलीशन पाम ओउयल से ही और इसके साथ साथ बनाते हैं शानदार, मज़ेदार, जाइकेदार खाने क्योंकि ये जाइकों का दस्तोखान है तो जाइके से भरपूल क्या आज शो पर रेसिपीज बन रही हैं तो बुलाते हैं आप की हमारी फेवरिश शेप जिन से जी हमारा ये दस्तोखान खुचूरा सचता है वाकम करते हैं शेनापर, अस्वाले कॉम तो कैसी है आप अब अच्छा सा ड्रेस पैनावाश तो वास्तोखान अश्ला अलेकम नाजरीन उमीद है अप्ला आलेकम नाजरीन उमीद है आप तक तक होंगे और इस जबरदस से जाइखों के दस्तर खान का सफर इंजॉय कर रहे होंगे पूछेंगे निया मिख़ुद graffiti करत Inde की बनारी हैं एज हम हम बहुत ही मजेकी बनारे हैं दाल ओ डल बन रही है और हम बना रहे हैं स्पगेटी कटलेट्स, तो ये इस्पगेटी कटलेट्स का सहाने ये हमारी डाल के स्टेप से ये नाल का आपको बाद में समझा दूगी, वेकर डाल मैं वाल करे लाई हूं और जब डाल तयार होगी तो इसका तड़का हम लगाएंगे ब मुश्बूर से धरावा ये बनासपती यूज होगा बिकाज इसका मेन इंग्रीडियन्ट है मलेशियन पाम उयल जिसमें कुदरती ताओर पर विटमिन ई भी पाया जाता है क्लारेस्ट्रॉल से पाख है और मैं ही नहीं दुनिया भर के बहुत सारे शेफ्स प्रिफर करते हैं कि ऐसा बनासपती और ऐसा ओयल लिया जाए जिसका मेन इंग्रीडियन्ट होता है ने इस इंपाम ठीक है तो बिसमिल्लाई रह्माने रहिम के साथ शो का अगास करते हैं पहली रेसिपी हम आते हैं स्पगेशी कटलिट्स ये भी बहुत असान है सारी छीजें आपको एक प्याले में डालके मिक्स करनी है और उसके बादे हम इसके दनाएंगे कटलिट्स इसको अंडे में डिप करेंगे ब्रेट क्रम्स में रूल करेंगे और हम करेंगे इसको फ्राइब तो हम ले लेते हैं इधर एक प्याला और इसमें हमें डालना है मैश्ड पोटेटो तकरीबन दो काप इसमें हम स्पगेटी डालेंगे दो काप स्पगेटी को कोई बाति मैं इस से कर लेती आर अर टोड़े सी प्रेटी को बॉल करते ही वक्त ना अब जरा सब तोल दीजे अचा छोड़े पीसे इसे चोड़े सी चोटे होने चाहीं टीके दो कप स्पगेटि हो और तो हम आलू के साथ हमारी बॉइल स्पगेटि चली गई स्पगेटि एक कप कची ले लिजेगा और तो बॉइल होके जादा ओटा ठीके यह हो गया अब हम इसमे डालेंगे शिम्ला मिर्च छोटी छोटी क्यूम्स में कतीजी एक अदर फिर इसमें जाएगा भुट्टा स्वीट कॉन कर दो फ्रोजन ले लो आपकी मर्थिये मश्रूम्स जाएंगे बिल्कुल बारीग चॉप्ट चार अदर कान मश्रूम्स उसके बाद में इसमें आदा कप जाएगा गाजर कदू कश्किया वा कितना है बच्छों के लिए ठीके उसके बाद इसमें जाएगी चीज ग्रेट चैडर चीज डालें या वो क्रीम चीज जो आती है बाटल वाली वो भी आप दो टेबल स्पून डाल सकते हैं ठीके चीज का फ्लेवर नहीं पसंद है वाइड कर दीजिए ना डाले उसके बार इसमें जाएगा बॉइल एं श्रेड़ चिकन एक मुगी का सीना लिया उसको आपने बॉइल किया जरा से नमक के साथ पानी के साथ और उसको श्रेड कर दिया ठीक है फिर अब सीजनिंग पर आते हैं इसमें जाएगा नमक one teaspoon heat because किसी चीज में नमक नहीं है ठीक है नमक चला गया इसके बाद में इसमें जाएगी काली मिर्चे आप one डाल दो अगर आप जादा spicy पसंद नहीं है तो आप आदी डाल दो ठीक है उसके बाद इसमें जाएगी crushed red pepper one teaspoon पून आची तरह से करोंगी मिक्स तो इसलिए भरपूर है, वाइटमिन E से खुदृती तौर पे, इसमें एंटी ऑक्सिदेंस भी मौझूद हैं, जो के आपको हार डीजीज, इसलिए अपने हर खाने तयार कर उसको कि में इंप्रीडियंट हो अच्छा, आपा हम ब्रेक ले सकते हैं, जब तक इसका शेप देती हुए, एक बचारूंगी आपके सामने शेप दूँगी, और फिर हम डिप करेंगे, फिटे में अंडे में, बैक्रम्स में तूट करेंगे, आपके, आपके, आल राइट, तो फिर आगे क्या हो रहा होगा, फ्राय हो रहा होंगे, बड़े ही शांदार और मज़दा से स्पगेटी कटलिस जो यहां रेडी हो रहें, फिर एक बहुत ही शांदासी दाल है, आज के शोव पर और मज़दार रेसिपीज हैं, तो देखते रही हमारा शो, मिलीशियन पार मॉइल, जाइको का दस्तोखान, हम चारें, बस एक छोड़ी से ब्रेक पर फिर आपको जोइन करते हैं, वेल्कम बाक टेशो, मिलीशियन पार मॉइल, जाइकों का दस्तोखान, यहां पर आज की रेसिपीज भी हैं, बहुत ही मज़ेदार, क जिसका मतलब है, जो मिलीशियन जबान का एक वर्ड है, जिसका मतलब है, पाम, डिवाइन ब्लेसिंग, अल्लाग ताला की नेमत का शुक्र अदा किया जा रहा है, और यह केमपेंड स्टार्ट किया है, जो कि आप लोगों को बताई जा रही है, कि हर दिन, हर पल, अल्लाग मलीशिया की जी, मलीशियन पाम ओल मलीशिया की एक बड़ी एक्सपोर्ट मैसे भी एक है, तो यह खुबसूरती बात है, जो कि हमने का पुछो के दौरान भी यह तमाम चीजे बताते चले, और अब बताते हैं, जी ब्रेक में आपाने क्या काम किया, अच्छा जी, मैंने ब इंग्रीडियन से कटिलिया के सब कुछ एक प्याले में डाला, अची तरह से मिक्स किया, फिर उसके हमने काट जिए को यह देखरे जिए क्स तरह दिया यह थे थे थे, एसे, बहुत अच्छा फाइन छी ठीक है यह हमारे कट्रिज का शेप आगया और फिर इसको हमने डिप करना है अंडे में बिटा अब ओई दालो और यह कॉन सा ओई है जिसका में इंग्रीडियंट है मैलेशियन पामोल और कुद्रती तौर पर इसमें विटमानी शामिल है क्लोरिस्ट्रॉल से पाक है और बहुत सारी बेमारियों से हमें सेफ रखता है यह जी एक वजटेबल ओयल इसकी कॉलिस्ट्रॉल प्री है और इसके साथ साथ इसमें इंटी ऑक्सिदें भी मौजूद है जैसे आपा बतारी है क्लिए तौर पर वाइतमिन ए से भी भरपूर है तो इसलिए अपनी हार रेसिपी तयार जाए टार जाता है तो अबताई यह कर बदा यह अगा बस कि के अच्छी तरा से इसको हम गरम होने देंगे पिर हम अपने एक एक लिए निया निया उटेंगे कि ये फ्राइ पैन में ज्यादा तेल है लेकिन गरम अच्छी तरह होना चाहिए तेल और ये हाई टमप्रेचर पे भी अपनी खूबिया स्टेबल रखता है और इसका स्मोग पॉइंट जो है वो है 235 डिग्री सेंटीग्रेट इसलिए तमाम इंडस्फ्री जो है फ्राइन के लिए प्रिफर करती हैं बेस्ट समझती है कि मिलीशियन पाम ओईल का ही नितखाब कि अब हम इसमें करेंगे फ्राइब जब यह अच्छे से गर्म हो जाएगा जब टेल हमारा ऑईल गर्म हो रहा हम आपको डल के बारे में समझा देतें आपको खटी डाल के लिए आपको और सी सुनिया प्लेनी है मसूर की डाल जो के और इंज कलर की होती है एक पाव थाइसो उसमें मैंने दो टमाटर चॉप टाले थे मुटा मुटा चार टुकड़े करके हल्दी हाफ टी स्पून चिली पाउडर वन टी स्पून अध्रक लसन का पेस्ट एक खाने का चमच ये डाल के आपने डाल को उभाल दिया ठीक है जब डाल आपकी गल गई तो मैंने इसमें हरी म मेर्चें और हरा धनिया डाल के इसको आपने पकाया है और अब मैं इसको आप चाहो तो ब्लेंड कर लो नहीं तो मुझे घुटी भी पस्ट है थोड़े सा हम इसको पतीरी में डाल के इस पर विस्क से जरा सब गोट रूई ठीक है फिर हम इसका करेंगे बगार और बगार ह हमारा बनासपती से जिसका में जो जुज है वो है मलेशियन पामोय ठीक है और उसमें हम डालेंगे लसन कुटाबा साबत लार मिर्चें जाएंगी जीरा साबत राइदाना और कड़ी तो इसको आप बॉयल्ड राइस के साथ खाएंगे वाव तो ये दाल होगी चाहाँगा ये कटलिट्स बना और डाल चावल जाएंगे आपका पर्फेक्ट लंच ये डिनर रही है वेरी गोड़ा इडिया क्या अच्छा आपा ने दोनों का कॉम्डिलेशन रखा है जेखें इतनी महंगाई का जमाना है अब आप रोज गोश और मुर्गी नहीं कर सते हैं बच्च ये भी है कि हम उस ओइल का इस्थिमाल कर रहे हैं जिसका में जुल्स मेलेशियन पाम उइल है जिसमें बेटमी नहीं चामिल है क्लॉरिश्ट्रॉल फिर पाक है तो आप सोचें इतनी बिमारियों से आपको बचा के रखता है कुदरती तोर पे और इसका इसमें आपको अच्छी आ रही है कुछभू कि आप इसमें में इंग्रीडियन हो और जी वाकि ही स्कारोमा बहुत अच्छा आ रहा है क्यूंकि इसका में इंग्रीविएंट जैसे आपा बता रहे है कि मेलेशियन पाम उइल का चूँकि ये एक न्यूट्रल ओईल है इसका अपनी कोई ख जब जब आफ खाने से बनाते हैं और इससा बने cooking oil and बनास्पती से जब आफ खाने तयार करते हैं Toh वो खाने की लज़्या जाइका खुश्पू अरोमा जो है सब बढ़ा देते हैं जाइकेदार साथ साथ सेहर से भार पूर खाने तयार होते हैं तो यह बहुत मज़िदार से कट्लिस यह हो रहे हैं ते यह देखें है हमारे कट्लिस कुप्सूरच आपको बोल्डन कलर आना चाहिए आप इनको अगर आपका फ्रीज बहुत अच्छा है तो आप इसको दो दिन फ्रीज में रख सकते हैं अपा हम ब्रीक ले ले लेगे हैं यहां प्राय करती हूं आप पीछे से फ्लैटर उठाई आप देखें अप्लैटर हमने अल्रेडी केचप के साथ और मज़िदार इंली की चटनी क साथ सजाया वर रखा है इसमें हम यह जबरदसे कटलेच आपको सर्फ करेंगे वापस आएंगे तो यह दाल आपको एक पतीवी में मिलेगी वापस आपको फिर समझाती हूं और देंगे इसका तड़का बनास पतीवे ठीक है जिसमें शामिल है मलेशियन जिसका में इंग् कुदृती तौर पे तुस्तमाल की जपने हर खाने में तमाम वो कुकिंग ओए वो बनास पती जिसका में इंग्रीजियन हो मिलेशियन पाम वैल अभी तो एक रिसिपी पूरी वाकी है जो के ताल की है वो भी बहुत ही खास उसे भी जानेंगे इसलिए देखते रही हमारे मिलेशियन पाम उइल जाइकों का दस्तोखान बस हम यूँ चाह रहे हैं चुड़ी सी ब्रेक पर और जल्दी ही वापस आते हैं मिलेशियन पाम उइल जाइकों का दस्तोखान बहुत ही मज़ेदा से स्पगेटी काटलिट्स यहां पर हो गए हैं तयार जो के गर्व गर्म मज़ेदा और क्या अच्छे बने हैं आपा मैंने ट्राइ किये जब गर्म गर्म तयार हो रहे तो आपने ठेट सारे तयार के बहुत लाइट हैं बहुत हिल्दी है उसके साथ साथ एजिली डाइजस्ट हो जाएंगे एनरजी पी आपको देगा बच्छों को दीजे नामशा के बच्चे बहुत खुछ होंगे वजटेबल्स भी हैं आपको चीज भी मल रही है पिसके साथ चिकन भी है और फिर ऑफिर तो बहुत ही हल्दी जाएक दार में सेदार अच्छा अबील अब मैं आगी हूं खटी डाल पे आपको खटी डाल का पहला स्टेप बता दिया था आपको मसूर की डाल लेनी है एक पाव उसमें आप डालेंगे दो टमाटर या एक बड़ा टमाटर या दो चोटे टमाटर सा कि जब डाल गल गई तो आप मेने ये पोटेटो मेशर से इसको अची तरह गोट लिया तो इसको अची तरह आपने गोट लिया है ताकि ये अची तरह से घोट जाए ब्लेंडर नहीं की जएगा ठीक है और फिर अब मैं इसका तड़का लगा रही हूं तरका हम किस्ती में नगांगे वर आस्राफी में लगाएंगे जिसका मेन इंडेट है आप देखें यह सरिफ कुकिंग में ही नहीं तरके में भी यूस्ट किया जा रहा है तो यहां पर मैंने बनास्रपती ले लिया जैसे कि मैं आपको बताती हों कि यह एक एंफेक्शनरी स्नाक्स, रुल पास्फूद, बेकिंग, आइस क्रेम, यानि के हर एक चीज में इस्तमाल हो रहा होता है, मलीशियन पामोयल, इसलिए सुब्बा से शाम तक आप जो जो खा रहे होते हैं, हमारे खाने में कहीं न कहीं, म अच्छा, यहां मेरे पास इमली का पल्क पड़ा रहा है, तकरीबन कॉटल का, यह इसमें हमारी दाल में चला गया, खटाई देने के लिए, ठीक है, तुमाटर तो है, लेकिन फिर भी यह खटी दाल है तो, अच्छा, अब बगार पे आते हैं, हमारा बनास्पती, हो गया ह गरम, ठीक है, और इसमें हम डाल रहे हैं, लसन, कुटावा, वन टेबल स्कून, जीरा, सफेद, साबत एक चाय का चमच, मस्टरच सीज या राई दाना, हाप से वन टी स्कून, साबत लान मिर्च, पांच, छे, आठ परजिया की, यह चली गई, और इसमें जाएगा एक मु यह वस्त्राइब है यह चली जाएगा है कि आठक सीज उत्षबू अच्छा, आठक साबत खुछबू के लिए तोस्टाइब इसमें चली गई तोड़ासा हम इसमें अदिहारा धनिया कान्या डाल देंगे जाइका और आपको पील होती है खाने में जाइका मिलता है वैसे बनाते है आप खुश्बू एंजोई करते रहते हैं किसारा कवाल है मेलीशियन पाम ओलता है डाल तयार है बस सिफ बगा जाएगा पुश्का बना लीजिए वाइचावल और उसके साथ आप ये ताल एंजोई करें अगर आप इसमें लॉकी डालना चाहते हैं आप बितको लॉकी भी डाल सकते हैं लॉकी भी आप वाइल करते वक डाल बीजेगा तो आलके साथ गलेगी हां पिर लॉकी निकाल के उसको खोड़ बस यह देखें लस्तन हमारा हो गया है अब हम चलते हैं आप अब हम चलते हैं अपर रीकाप में बेकुल चाहिए के दो रसेपी सेयार एक तर्व स्पगेटी काफलिट्स दूसी तर्व बहुत शांदार सी खटी डाल कुश्बू यह कुश्बू हमारे किच्ण में है महक राय मज़दार सी खुश्बूं के साथ अब ही ट्राइन है रीकाप देखें ताके आप भी इसी तना से महका हैं अपने किच्ण को शांदार और मज़दार जाकेदार रसेपीस के साथ तो चकी जो रीकाप ठर हम आपको नहीं जॉइन करें हमारी यह दाल यह दिशाओट होगी उसे भी लिखाते हैं स्पेगटी कटलेट्स अजजा उबली रेशा की हुई चिकिन एक काप उबली स्पेगटी दो काप छिले आलू दो काप कटी शिमला मिर्च एक अदद स्वीट कॉन एक काप मश्रूम चार अदद कदूकश गाजर आधा काप कदूकश चीज आधा काप नमक एक चाय का हरा धनिया दो खाने के चमचे, कटी हरी मिर्चें दो अदद, फिटे हुए अंडे दो अदद, ब्रेट क्रम्स डेट का, कुकिंग ओल पाम ओल से बना हुआ हस्पे ज़रूरत, तर्की, एक बोल में तमाम अजजा मिक्स कर लें, अब इस मिक्स्टर को गोल या स्क्वेर्स क की शकल दें, फिर इने फिटे हुए अंडो में डिप करें, इसके बाद इसे ब्रेट क्रम्स में कोट करें, अब कुकिंग ओल पाम ओल से बना हुआ गरम करके कटलिट्स शेलो फ्राइ कर लें, आखिर में चटनी के साथ सर्फ करें, खटी दाल, अज्जा, मसूर की दाल 250 ग्राम, चॉप्ट टमाटर 2 अदर, हल्दी आदा चाय का चमचा, पिसी लाल मिच एक चाय का चमचा, अधरक लेसन 1 खाने का चमचा, मजीद अज्जा, इम्री का गुदा 1 चथाई का, नमक 1 चाय का चमचा, हरी मर्चे 2 अदर, कटा हर खटा धनिया, 2 खाने के चमचे, कडी पत्ते 10 से 12 अदर, भगार के लिए अज्जा, बनास पती पामोल से बना हुआ आदा का, पुटा लेसन 1 खाने का चमचा, साबुत लाल मिच एक चाय का चमचा, राई 1 चाय का चमचा, कडी पत्ते 6 अदर, पहले मसूर की दाल को पानी क साथ एक पैन में डालें, अब इसमें चॉप टिमाटर, हल्दी, फिसी लाल मिच और अधर कलेसन शामल करतें, फिर इसमें कटा हरा धनिया और हरी मिच्चे डालें, जब दाल नरम हो जाये तो इसे ब्लेंड कर लें, अब इसमें नमक और इम्री का गुदा डाल कर 10 मिनित प का लें, आखर में अबले चावलों के साथ सर्फ करें, जी आफ लोगों ने रीकाप देख लिया होगा, दो बहुत यह असान और मज़दार रेसिपी जो आज शो पर तयार की हैं, डाल की तो बहुत जोरों पर खुश्भू आ रहे हैं क्योंकि अभी भगार लगा है, गर्म मज़दार यहां रेसिपी तयार हो रही हैं, जो के आपके सामने हैं, आप देख रहे हैं, जो के मिलीशियन पाम ओल, इसका में इंग्रीटिंट है, जो के आपको एनरजी भी दे रहा है, इसी नी डाज़ेस्ट हो जाएंगे, तब यह भोजल भी नहीं होती है, आप तो हर तयार कीजिए, उसी कुकिंग ओई-लाइन बनास्कती में, जिसका में इंग्रीजिंट हो, अर अब टाइम है आपा सवाल, येस, रिनाम जीतने का मौका, आज भी आप लोगों को मिल रहा है, मेरीशियन पाम ओल, कांसर की जानब से, तो जी, MPOC के इस इंस्ट्रग्राम करों जो हो, ये तो बहुत असाने तो ठाए अपना मॉबाइल पोन और लॉग इन कीजिए और जी, जवाब दीजिए और जी, जी सकते हैं, शानदार सा गिफ्ट हम पर, अब हम इजाज़त लेंगे अपर मेरकों इंशालला, नेक्स वीक तक आपसे इजाज़त लेंगे, फ झाज़त लेंगे? कड़ खर ढालन थे तिया लाइट ौाजा लिए इनला आगा अगागागा है तो एल औरीश एला है